नमस्कार दोस्तों, मैं रामनिवास और आप सभी का तैयारी कर लो एप्लीकेशन पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम एक नए टॉपिक के साथ में यहाँ पर आए हैं और टॉपिक बहुत ही शानदार और काफ़ी अच्छा टॉपिक है। हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे आपका किसी भी लेवल का एग्जाम हो और चाहे सेंट्रल लेवल का कोई एग्जाम है, चाहे स्टेट लेवल का एग्जाम है, चाहे आप छोटे से छोटे स्तर के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप किसी लेवल बड़े एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, हमेशा इस टॉपिक में से क्वेश्चंस आपके पूछे ही पूछे जाते हैं। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, बहुत प्यारा टॉपिक है। इसमें बहुत वैरायटी के क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। आप यूं कह सकते हैं कि हर स्टेप में आप देखोगे इसमें चेंज होता जाता है और स्टेप टू स्टेप इसमें वेरिएशन होगा और स्टेप टू स्टेप बहुत सारे कंसेप्ट आपको सीखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आप लोगों से सबसे पहले रिक्वेस्ट मेरी आपसे ये रहेगी कि आप लोग इसको बहुत अच्छी तरीके से और ध्यान से देखेंगे। इसमें मैं आपको बहुत कई चीज़ें ऐसी बताना चाहूँगा जिसके अंदर क्या होगा कि मैं आपसे कंसेप्ट के वाइज भी बात करना चाहूँगा, मैं आपको ट्रिकी अप्रोच की भी बात करूंगा, मैं आपको बेसिक मेथड के बारे में भी आपको बताऊंगा। तो आप सबसे पहले ये कोशिश करेंगे कि जो मैं कंसेप्ट आपको बताना चाहूँ उस कंसेप्ट को आप कैच करने की कोशिश करेंगे, उसको पकड़ने की कोशिश करेंगे। जैसे मैं क्वेश्चंस कर रहा हूँ, जैसे मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आप उसी के अकॉर्डिंग समझने की कोशिश करेंगे, वैसे ही सेम चलने की कोशिश करेंगे, वही ट्राई करेंगे कि मैं कैसे क्वेश्चंस कर रहा हूँ, हम भी ऐसे क्वेश्चंस कर पाएँ। बिल्कुल दोस्तों, आप सेम उसी तरीके से क्वेश्चंस कर पाओगे जैसे मैं कर पा रहा हूँ। तो थोड़े दिनों बाद में आप ये खुद में ये पाओगे कि जैसे जैसे अगर आप इसमें, क्योंकि देखो इतने सालों के एक्सपीरियंस में मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखी है, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं कि जिनकी मैथ्स बहुत वीक होती है और वीक होने का सबसे बड़ा रीजन यही होता है कि उनका बेसिक बहुत कमजोर होता है, वो कभी सीखने की कोशिश नहीं करते, वो डायरेक्ट एक ट्रिक की तरफ जाते हैं और वो वो ये चाहते हैं कि हमें डायरेक्ट ट्रिक मिल जाए। बेशक आपको ट्रिक मिल जाएगी, बुक्स में भी कहीं मिल जाएगी, कहीं कुछ मिल जाता है, लेकिन हमेशा ध्यान में रखना कि शॉर्टकट जो रास्ता होता है कुछ निश्चित स्लॉट के लिए होता है, कि निश्चित चीज़ों के लिए होता है, हर किसी के लिए शॉर्टकट कभी नहीं होता, आपको लॉन्ग कट ही चलना पड़ेगा। हाँ बेशक जब आपको पता होगा, जब लॉन्ग कट जाओगे तब आपको क्या क्या परेशानी आएंगी वो भी आपको पता होगी। जब आपको लंबा रास्ता पता होता है तो उसका कुछ ना कुछ एक आइडिया, जो विजन होता है, उसका जो कंसेप्ट है, वो सारी चीज़ें आपके दिमाग में रहती है। और क्वेश्चंस को मैं आपको ये कह रहा हूँ कि ट्रिक याद रखने की भी जरूरत नहीं है, आपको ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप विद इन सेकंड ऑप्शन से भी क्वेश्चंस कर पाओगे, देखते ही क्वेश्चंस कर पाओगे, अगर आप कंसेप्ट को सीखने की कोशिश करोगे, बेसिक से ढंग से अगर आप चलोगे। साथ साथ मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा और एक दिन हमारा ऐसा आएगा, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आप मैथ्स के कोई भी क्वेश्चंस हो, आपको कहीं डरने की जरूरत नहीं है। आप किसी दिन कहीं किसी भी एग्जाम के टाइम एकदम बेफिक्र होके जाओगे और डायरेक्ट जाते हुए मतलब क्वेश्चंस को सोल्व कर दोगे, देखते ही सोल्व कर दोगे, आप पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए आपको हमेशा प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आप मैथ्स सब्जेक्ट में इतने परिपूर्ण हो जाओगे कि आपको नीचे देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम टॉपिक की बात करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है लाभ हानि। देखिए लाभ हानि क्या होता है, कैसे होता है, इसमें क्या क्या टर्म्स आती है, हम उन सभी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो बेसिकली आप लोगों को सबको पता ही होगा लाभ हानि क्या होता है, क्योंकि ये डेली लाइफ में यूज होने वाली टर्म्स हैं। और लाभ हानि जब हम टॉपिक पढ़ेंगे तो आप खुद देखोगे कि जो लाभ हानि है ना, हमने परसेंटेज भी पढ़ा है ना, और उसके बाद में हम लाभ हानि भी पढ़ रहे हैं। तो परसेंटेज, लाभ हानि, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, इनमें कुछ भी फर्क नहीं है। मैंने आपको परसेंटेज में बहुत सारी चीजें बताई थी, मैं आपको फिर लाभ हानि में वही चीजें, कुछ चीजें मैं आपको बताने वाला हूं कि जो लाभ और हानि ये है क्या, ये कब होते हैं, कैसे होते हैं, क्यों होते हैं, इनका होने का रीजन क्या होता है और क्या-क्या हो सकता है। देखिए इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे, वैरायटी वाले क्वेश्चंस बनते हैं। अगर हम याद करने बैठेंगे तो हम याद ही नहीं कर पाएंगे। इन सारी चीज़ों को याद करना बहुत मुश्किल काम है। हमें क्या होता है कि दिमाग हमारा इतना, देखिए हम जीके भी पढ़ रहे हैं, हम साइंस भी पढ़ रहे हैं, हम नंबर ऑफ सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, हम क्या क्या याद करें। अगर आप मैथ्स याद करने लग जाओगे फिर हो गया काम आप लोगों का। तो हमें सब्जेक्ट रटना नहीं है, हमें सिर्फ जो समझने वाली चीज़ है वो उनको समझना है और माइंड से उनको सोल्व करना है। ठीक है, तो देखिए इसके अंदर क्या क्या टर्म्स आने वाली है, कैसे लाभ हानि डिसाइड होता है, क्या क्या चीजें होती है, स्टेप टू स्टेप चलते हैं। मैं क्या करता हूं, कोई भी चीज को देखिए डेली लाइफ में काम आने वाली चीज है और मैं उसी के अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि हम सबसे पहले किसी भी चीज को खरीदते हैं, क्रय मूल्य। ठीक है, अगर आप किसी भी चीज को खरीदते हो, अब ऐसे तो है नहीं कि सर हमको खरीदना जरूरी थोड़ी होता है, हम किसी की उठा के भी तो ला सकते हैं, हम चोरी करके भी ला सकते हैं, है ना। तो अगर आप चोरी करके लाओगे, उठा के लाओगे, तो आप एक ऐसी टर्म छोड़ दोगे जो लाभ आने में काम आने वाली टर्म, आप उसको भी भूल जाओगे, यानी आपका कभी क्रय मूल्य आएगा ही नहीं। ठीक है, आपका उठाने वाला ही मूल्य होगा। उसके बाद में सेकंड टर्म की हम बात करते हैं, वो आपका है विक्रय मूल्य। समझना मेरी बात को, एक टर्म आपकी क्रय मूल्य, एक शब्द आपका क्रय मूल्य, दूसरा शब्द क्या है, विक्रय मूल्य। देखिए समझने की कोशिश करते हैं कि जो क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य, इनमें क्या डिफरेंस है। क्रय मूल्य का मतलब बेसिकली ये होता है कि किसी भी चीज को खरीदने का मूल्य, खरीदने का मूल्य, मैं यूं कह सकता हूं खरीदने का मूल्य। आप क्रय मूल्य को क्रय मूल्य से मत पढ़िए, क्रय मूल्य को आप किस तरीके से पढ़ोगे, खरीदने का मूल्य। ठीक है, तो विक्रय मूल्य को आप क्या पढ़ोगे, विक्रय मूल्य को आप पढ़ोगे बेचने का मूल्य। विक्रय मूल्य को क्या पढ़ोगे, बेचने का मूल्य। ठीक है, यानी जो अगर मैं किसी रेट पर चीज को खरीद रहा हूं, ठीक है, मान लीजिए मेरे पास में ये मार्कर है और मैं मार्कर बाजार से ये सौ रुपए का अगर मैं खरीद कर लाता हूं, that is called selling price, ये इसकी कॉस्ट प्राइस है, ये आपका क्रय मूल्य है, ये आपका खरीदने का मूल्य है, ये इसकी लागत मूल्य है। मतलब जो चीज मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं उसी को मैं क्या बोल सकता हूं, क्रय मूल्य। ये मेरा क्या कहलाएगा, लागत मूल्य।
ठीक है, समझते हैं। अब देखिए इसको मैं क्या बोलूंगा, अगर ये लागत मूल्य तो इसको मैं बिक्री मूल्य भी बोल सकता हूं। विक्रय मूल्य क्या बोल सकता हूं, बिक्री मूल्य, जिस मूल्य पर मैं इसको बेच रहा हूं। ठीक है, बेचा जाने वाला मूल्य विक्रय मूल्य कहलाएगा। यानी हम इसको क्या बोल सकते हैं, कॉस्ट प्राइस। क्या बोल सकते हैं, कॉस्ट प्राइस। इसको हम क्या बोल सकते हैं, सेलिंग प्राइस। समझना बात को। अब कुछ लोग ये होते हैं कि सर देखो आप तो इंग्लिश में लिख रहे हो, इंग्लिश में बोल रहे हो, मैं तो कुछ समझ में नहीं आता, तो मैं आप लोगों को फिर बता दूं आपके एग्जाम में कि इंग्लिश का सेक्शन भी है, तो वहां पर सारी चीज इंग्लिश में होगी, इंग्लिश में पढ़ना होगा, इंग्लिश में जवाब देना होगा, इंग्लिश में सब कुछ करना होगा। फिर भी मैं हिंदी में टर्म साथ में आपकी सारी चीजें लिख रहा हूँ। क्रय मूल्य को हम कॉस्ट प्राइस भी बोलते हैं, विक्रय मूल्य को सेलिंग प्राइस भी बोलते हैं। यहाँ पर इसको हम शॉर्ट में क्या बोल सकते हैं, सीपी। इसको हम क्या बोल सकते हैं, एसपी। समझ रहे हो ना बात को, क्योंकि देखो आदमी का हमेशा नेचर है टू बी प्रोग्रेसिव नेचर होना चाहिए, हमेशा हमेशा आदमी प्रगतिशील होना चाहिए। ठीक है, ऐसा नहीं कि स्टैटिक कंडीशन में हो, हमें जो आता है सिर्फ हम उन्हीं चीजों को ध्यान में रखेंगे। तो साथ साथ में ये भी सीखते रहें कि जो क्रय मूल्य है हम उसको क्या बोल सकते हैं, सीपी। ठीक है, विक्रय मूल्य को हम क्या बोल सकते हैं, एसपी। तो यहां तक आपको चीज समझ में आ गई होगी कि अगर मान लो किसी भी चीज को मैं खरीदता हूं, मैं किसी भी चीज की मैं अगर लागत जो होती है, जैसे मान लो इसको मैंने सौ रुपए में खरीदा तो सौ रुपए मेरा क्या क्या कहलाएगा, बोलना जरा, इसको क्रय मूल्य कहलाएगा, और क्या कहलाएगा, इसकी लागत मूल्य कहलाएगी, और क्या कहलाएगा, इसकी कॉस्ट प्राइस कहलाएगी, और क्या कहलाएगी, इसकी सीपी कहलाएगी। ठीक है, ठीक है, आपने देखा अब मैंने इन्वेस्ट कर दिया, क्रय मूल्य का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट, मैं उस चीज को इन्वेस्ट कर चुका हूं कहीं ना कहीं। अब आप देखिए जब मैं इन्वेस्ट कर दिया तो मेरे पास में कई रास्ते होते हैं कि मैं उस चीज को लेके बैठ ही जाऊं, है ना। मैं उस चीज को, जैसे मान लो मैंने इसको सौ रुपए में खरीदा तो मैं हो सकता है किसी को ना बेचूं, है ना, मैं इसको लेके मैं रख लूं कि नहीं भाई मुझे कुछ नहीं करना। तो जब मैं इसको कुछ नहीं कर रहा, किसी को नहीं दे रहा, तो आप एक यकीन मानिए कि आपको ना तो कभी प्रॉफिट होगा ना कभी आपको लॉस होगा। सिर्फ और सिर्फ आपके पास में एक ही मूल्य होगा, वो क्रय मूल्य होगा, इसके अलावा कुछ मूल्य हो ही नहीं सकता, क्योंकि आप आगे प्रोसीड नहीं कर रहे, है ना। आपने क्या किया, जब बेचने का कुछ इरादा बनाया कि नहीं भाई चलो ऐसा करते हैं, हम इस चीज को बेचते हैं, ठीक है, या इस चीज को मैं किसी को दे देता हूं। आप किसी चीज को मान लो वो चीज सौ रुपए की थी और सौ रुपए की चीज को आपने ऐसा सोचा क्यों ना इसको, इस सौ रुपए की चीज को मैं किसी को ऐसा करता हूं एक सौ बीस रुपए में दे देता हूं मैं, ठीक है। मान लो ये सौ रुपए का मैं मार्कर लेके आया था, मैंने सोचा यार ये काम तो आ नहीं रहा, मैं किसी को एक सौ बीस रुपए में इसको दे देता हूं। तो यहां पर देखिए जब मैं सौ रुपए की चीज एक सौ बीस में दे रहा हूं किसी को, अब आप एक बात बताइए कि मेरे घर में फायदा होगा कि नुकसान होगा? बिल्कुल फायदा होगा। ऑब्वियसली बात है कि यहां पर मेरे पास में कितना बढ़ रहा है, बीस रुपए बढ़ रहा है, ठीक है।
समझ में आ रही है बात अच्छी तरीके से? अब मैंने एक बार ऐसा सोचा कि लो भाई आप आ जाओ कि नहीं सर ये मार्कर तो हमें दे दो आप, ठीक है। अब मैंने सोचा देखो यार बच्चे हैं, अपने बच्चे हैं पढ़ने वाले, तो हमने क्या किया, मैंने क्या किया कि चलो ठीक है यार सौ रुपए की चीज है और ऐसा करो आप इसको नब्बे रुपए में ले जाओ। तो यहां पर मुझे क्या हो रहा है, एक चीज बताओ मुझे क्या हो रहा है, मुझे नुकसान हो रहा है। मुझे सौ रुपए की चीज थी उसको मैं नब्बे रुपए में बेच रहा हूं, it means मुझे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, ठीक है। फिर कोई आप में से आ गया, अगर कहे सर ये लाओ मुझे दे दो, तो मैंने कहा देखो सौ रुपए की चीज है, मैं तो सौ रुपए में दूंगा, मैं ना तो कम में दूंगा ना ज्यादा में दूंगा। इसका मतलब क्या हो रहा है, जीरो। क्या हो रहा है, जीरो। मतलब मुझे ना तो फायदा हो रहा ना मुझे नुकसान हो रहा। समझ में आ रही है बात? तो हमेशा किसी भी चीज को यानी क्रय मूल्य से जब मैं विक्रय मूल्य में जाता हूं तो ये चीज बढ़ रहा है, मतलब ज्यादा मिल रहा है, कम मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है, है ना। तो ये क्या है सारे, ये सारे क्या है, ये एक इफेक्ट है। ये हमेशा क्या होते हैं, प्रभाव होते हैं। ये हमेशा क्या होते हैं, प्रभाव होते हैं, ठीक है, समझना बात को। ये हमेशा क्या होते हैं, प्रभाव, इफेक्ट होते हैं, ठीक है। इफेक्ट कैसे, इफेक्ट ऐसे हो गए कि यहां से जब मैं वहां जाऊंगा तो हो सकता है मैं बढ़ भी सकता हूं, है ना, मैं हो सकता है प्लस का हो सकता हूं, हो सकता है मैं माइनस का हो सकता हूं, हो सकता है मैं ना तो प्लस का होऊंगा ना माइनस का, ना तो प्लस का ना माइनस का। तो जब प्लस का होऊंगा तो इसका मतलब उस टर्म को, उस प्रभाव को मैं क्या बोलूंगा, लाभ बोलूंगा। जब माइनस का होऊंगा तो उस प्रभाव को मैं क्या बोलूंगा, हानि बोलूंगा। जब ना मैं प्लस का होऊंगा ना माइनस का होऊंगा तो उस प्रभाव को मैं क्या बोलूंगा, ना तो लाभ और न ही हानि। पल्ले पड़ रही है बात आपको कि भाई जब मैंने क्या किया कि जो इफेक्ट होता है, जब किसी चीज को मैं खरीदता हूं फिर उसको मैं बेचता हूं, तो खरीदकर जब बेचने के दौरान मैंने ये चीज नोट की कि मुझे या तो ज्यादा मिल सकता है या मुझे कम मिल सकता है, या मुझे ना ज्यादा ना कम, it means पूरा पूरा मिल सकता है। तो यहां पर इफेक्ट जो होने वाले हैं मेरे पास में, यहां जो प्रभाव होने वाले हैं वो कितने प्रभाव हो सकते हैं, लाभ हो सकता है, हानि हो सकती है, ना लाभ और ना हानि हो सकती है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इस प्रॉफिट लॉस टॉपिक में हमेशा तीन चीजें होती है, प्रॉफिट होता है, लॉस होता है और ना लॉस और ना प्रॉफिट होता है। इस चीज को हमेशा ध्यान में रखना, ठीक है। क्यों होता है, कैसे होता है, इन सारी चीजों के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो आप यहां पर कितनी टर्म पढ़ चुके हो एक बार मुझे मेरे साथ में बताना जरा। क्रय मूल्य हमने पढ़ा, क्रय मूल्य चीज लेने के बाद में जब हम बेचते हैं इसको, it means वो आपका सेलिंग प्राइस कहलाता है। विक्रय मूल्य आपने पढ़ा, दो चीजें पढ़ ली, ठीक है। क्रय मूल्य आपको पता चल गया, विक्रय मूल्य आपको पता चल गया, ठीक है। अब आपने क्या पढ़ा कि जब मैं खरीद के चीज को बेच रहा हूं, इस दौरान मुझे कुछ प्रभाव होते हैं मेरे पास में, मतलब मेरे पे कुछ फर्क पड़ता है। क्या फर्क पड़ता है, या तो मैं फायदे में जाऊंगा या मैं उसको नुकसान में जाऊंगा, ठीक है।
या मैं ना तो फायदे में जाऊंगा ना नुकसान में जाऊंगा। तो यहां पर मैंने देखा, मैंने पांच चीज पढ़ी है, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, लाभ हानि और ना लाभ और ना हानि, मैंने ये पांच चीज पढ़ी है, ठीक है। अब एक चीज बताओ जरा, आप लोग समझदार हो, मेरे तो समझ में नहीं आ रही ये बात। आप एक चीज मुझे ये बताओगे कि ये जब मैंने 100 की चीज 120 में, 100 की चीज 90 में, 100 की चीज 100 में, तो मुझे कैसे पता चला कि मुझे लाभ हो रहा है या हानि हो रही है, ना लाभ या ना हानि हो रही है, कैसे जज करोगे? जरा देख के बताना, जरा बोलो, जरा बताओ कैसे करोगे कि जब 100 की चीज मैं 120 में, 190, 100 में बेच रहा हूं, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि ये 20 या मतलब 20 का फायदा 10 का नुकसान, कैसे कैसे पता चलता है आपको? आप इतने समझदार आदमी हो, आपको कैसे पता चलता है कि आप फायदे में जा रहे हो, नुकसान में जा रहे हो? क्योंकि आप किसी भी चीज को बेचते हो किसी को, या किसी से बात करते हो, आप किसी से डील करते हो, तो आप एक चीज को हमेशा देखते हो, इस चीज को देखते हो कि मैंने ये चीज कितने में खरीदी थी, मेरे पास में ये मैं लाया कितने में था, ठीक है। मान लो आप मोबाइल 20,000 का खरीद के लाए, किसी को आप बेच रहे हो, तो इतने बावले तो हो नहीं कि आप भूल ही जाओ कि मैं कितने रुपए में लाया था, वो 10,000 में दे दिया, 5,000 में दे दिया, 4,000 में, ऐसे मतलब आप बेचते जा रहे हो, ठीक है। ऐसे तो आप करोगे नहीं, क्योंकि आपको ये पता है कि मैं ऐसा करूंगा तो घाटे में चला जाऊंगा। तो आप ये घाटा किसके बेस पे डिसाइड कर रहे हो? आप किसको देखोगे? आप उसको देखोगे जिस रेट पे आप खरीद के लाए हो। वो खरीद के लाए वो था क्या? वो क्रय मूल्य था। तो इसका मतलब मैं जब भी आप बात करता हूं प्लस की, फायदे की, जब भी बात करता हूं नुकसान की, जब भी बात करता हूं ना फायदे और ना नुकसान की, तो मैं बार बार किसको देखता हूं, बार बार किसको देखता हूं, इस 100 को देखता रहता हूं। किसको देखता रहता हूं? 100 को। इसका मतलब मैं जब वो लाभ और हानि जब भी डिसाइड करता हूं तो हमेशा मैं किसको देखता हूं? क्रय मूल्य को देखता हूं। ये 100 मेरा क्या था, ये 100 क्या था बताना जरा। ये मेरा क्रय मूल्य था, सीपी था, कॉस्ट प्राइस थी। समझ रहे हो बात को? मैं जब भी ये डिसाइड करता हूं लाभ हो रहा है, हानि हो रही है, ना लाभ ना हानि हो रही है, तो मैं बार बार किसको देखता हूं? इस 100 को निहारता रहता हूं कि भाई ये मैं 100 में लेके आया था, तो ये 100 मेरा क्या था? ये क्रय मूल्य था। तो हमेशा ध्यान में रखना, लाभ हानि की गणना किस पर की जाती है? क्रय मूल्य पर की जाती है। हमेशा लाभ और हानि हम जब भी डिसाइड करते हैं तो हमेशा किस पर डिसाइड करते हैं? क्रय मूल्य पर डिसाइड करते हैं। हम ये छोटी छोटी क्लासेस में जब पढ़ते थे हमें रटाया भी जाता था, मैक्सिमम इंस्टीट्यूट में जाते हैं कोचिंग में, हमें वहां पर भी रटाया जाता है कि हमेशा प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि की गणना किस पर की जाती है? क्रय मूल्य पे। क्यों की जाती है ये नहीं बताया जाता, इसलिए बताई जाती है क्योंकि लाभ और हानि डिसाइड ही क्रय मूल्य पर होती है। जब हमें खरीदने का रेट नहीं पता होगा, एक चीज मैं आपको और बता दूं, जब तक आपको क्रय मूल्य नहीं पता होगा तो आप कभी लाभ या हानि नहीं डिसाइड कर पाओगे। हमेशा ये निकालने के लिए मुझे क्रय मूल्य निकालना ही पड़ेगा। क्यों निकालना पड़ेगा? क्योंकि इस चीज की गांठ बांध लो चाहे, कि लाभ और हानि या ना लाभ ना हानि का मुझे पता करना है तो मुझे पहले यह देखना पड़ेगा कि मैं खरीद के कितने में लाया था। It means मुझे क्या पता होना चाहिए, क्रय मूल्य। तो हमेशा लाभ और हानि की गणना किस पर की जाती है, क्रय मूल्य पर की जाती है। और कभी भी प्रतिशत लाभ या हानि या कुछ भी निकालना है, अगर लाभ या हानि निकालनी है तो हमेशा हमें क्रय मूल्य पता होना चाहिए। अगर क्रय मूल्य नहीं पता तो आप कभी नहीं निकाल पाओगे, ठीक है, वो क्वेश्चन ही आपका गलत होगा। आप देखिए अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको फॉर्मूले कैसे बनते हैं वो भी चीज मैं आपको बता देता हूं। ये सारी चीजों के बारे में हमने डिस्कस किया, फिर देखते हैं। अब बात आती है कि ये लाभ होता कैसे है, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य के बारे में हम डिस्कस करें तो लाभ होता कैसे है। लाभ के बारे में अगर हम बात करें, ठीक है, देखिए हम बात करते हैं कि लाभ किस केस में होता है। लाभ तब होता है कि जब, देखिए यहां पर देख लीजिए, लाभ कब होता है, लाभ तब होता है जब विक्रय मूल्य बड़ा हो। भाई हमें जो मिलने वाली रेट है वो ज्यादा हो, इसका मतलब विक्रय मूल्य बड़ा होगा तो क्रय मूल्य कम रह जाएगा। भाई मैंने खरीदा वो कम था, बेचा वो ज्यादा था, तो मेरे कितना लाभ हो, अगर मुझे डिसाइड करना है तो मैं बेचने वाले मूल्य में से खरीदने वाला घटा दूं, सिंपल सी बात है, है ना। तो लाभ कभी भी निकालना है तो लाभ हमेशा क्या होता है, विक्रय मूल्य माइनस आपका क्या होता है, क्रय मूल्य होता है। लाभ हमेशा क्या होता है, विक्रय मूल्य माइनस क्या होता है, क्रय मूल्य होता है। फिर हानि की बात करूं तो हानि हमेशा क्या होती है, हानि का मतलब यह होता है कि मैं नुकसान में जा रहा हूं, मतलब मैं खरीद के ज्यादा मिलाया, कम में बेच दिया, इसका मतलब विक्रय मूल्य कम था, क्रय मूल्य ज्यादा था। अंतर हमेशा ज्यादा माइनस कम वाला होता है। तो आपने देखा ज्यादा कौन था, क्रय मूल्य, कम कौन था, विक्रय मूल्य। ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूं वैसे आप पढ़ने की कोशिश करें, आप रटे नहीं, मैं कह रहा हूं आपको कभी टॉपिक में दिक्कत नहीं आएगी, आप कभी नहीं भूलोगे पूरी जिंदगी में, आप आने वाली खुद की पीढ़ियों को पढ़ाओगे। ठीक है, एक चीज हमेशा ध्यान में रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि लाभ और हानि क्या होते हैं। लाभ और हानि, लाभ तो तब होता है जब विक्रय मूल्य बड़ा होता है, है ना, ज्यादा में चीज बेची जाती है तो ज्यादा मतलब बेचा गया माइनस खरीदा गया। ठीक है, हानि कब होती है, जब खरीदने वाली चीज ज्यादा रह जाए और बेचने वाली कम में चली जाए, तो खरीदी गई माइनस बेची गई, तो क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य हमेशा क्या होता है, हानि होती है। एक सबसे इंपॉर्टेंट जो टर्म है जो आपके एग्जाम में पूछी जाती है, वो चीज ध्यान में रखना। अब इस चीज को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं, ये बड़ा माइनस छोटा, तो मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूं कि जब भी लाभ की बात हो तो विक्रय मूल्य बड़ा होता है तो क्रय मूल्य क्या होता है, छोटा होता है। ठीक है, selling price is greater than cost price. यहां पर देखिए क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है, तो मैं यहां पर क्या कह सकता हूं, क्रय मूल्य बड़ा होता है किससे, विक्रय मूल्य से।
क्रय मूल्य बड़ा होता है किससे? विक्रय मूल्य से। ठीक है, यहां पर आपने देखा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एग्जाम में, कई एग्जाम में डायरेक्ट ये चीज पूछी जाती है, कई एग्जाम में डायरेक्ट ये पूछा जाता है रिलेशन कि लाभ होता है तब विक्रय मूल्य क्रय मूल्य निम्न में से कौन सा सही है। तो ये रिलेशन आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, अब चलते हैं। अब ये बात आती है कि सर एक चीज बताओ, प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि में कैसे निकालेंगे? प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि कैसे निकालेंगे? एक चीज बताओ, प्रतिशत छोड़ो, मैंने आपको परसेंटेज में भी बताया था, मैं यहां भी बता देता हूं। मुझे क्या निकालना है? मुझे लाभ निकालना है। ठीक है, मुझे क्या निकालना है? मुझे हानि निकालनी, दो चीज निकालनी, एक लाभ निकालना है, दूसरा हानि निकालनी। लाभ और हानि दोनों की। लाभ और हानि तो हम निकालना सीख लिए, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है? प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि की हमें कैलकुलेशन करनी है। हम इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे? देखिए, जब भी हम लाभ निकालें, जिस चीज का जिक्र करते हैं ना, वो चीज हमेशा ऊपर रहती है। मैंने परसेंटेज में बताया था। हम जिक्र किसका कर रहे हैं? लाभ का। हम यहां पर जिक्र किसका कर रहे हैं? हानि का। तो जब लाभ का जिक्र करें तो लाभ हमेशा कहां रहेगा? ऊपर। लाभ हमेशा कहां रहेगा? ऊपर। ठीक है, हानि का जिक्र करें तो हानि हमेशा कहां रहेगी? ऊपर। जिस चीज का जिक्र करते हैं वो चीज हमेशा ऊपर रहती है। क्लियर है यहां तक? अच्छा, लाभ और हानि जब भी हमें निकालना होता है, हम किसको देखते हैं? किसको देखते हैं? क्रय मूल्य को, खरीदी हुई प्राइस को, लागत मूल्य को, कॉस्ट प्राइस को। तो हमें जब भी देखते हैं तो हमेशा किसको देखते हैं? क्रय मूल्य को। और जिसके रेस्पेक्ट में कोई चीज निकाली जाती है, जिससे तुलना की जाती है, जिसको देखा जाता है, वो चीज हमेशा कहां रहती है? बट्टे में। ठीक है, तो हानि किसको देख के निकाली जाती है? क्रय मूल्य को। ठीक है, ये बट्टे में। और भिन्न, ये भिन्न बन गई, ये बट्टा ये भिन्न बन गई। भिन्न को अगर आप 100 से गुणा कर देते हो तो ये परसेंट में बदल जाती है। किससे गुणा कर देते हो? परसेंट में। तो फॉर्मूला में निकालना मैंने बता दिया है, परसेंट में बदलना है तो इंटू क्या कर दोगे? 100। ये फॉर्मूला बन गया, आपको रटने की जरूरत नहीं है। लाभ निकालना है तो लाभ ऊपर रहेगा। लाभ और हानि किस पर रहते हैं? क्रय मूल्य पर, तो क्रय मूल्य नीचे रहेगा। परसेंट में बदलना है तो इंटू क्या कर दोगे? 100 कर दोगे। ठीक है, आपने देखा प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि की गणना हमेशा किस पर की जाती है? क्रय मूल्य पे। क्यों? क्योंकि ये दोनों किसको देख के डिसाइड होते हैं? क्रय मूल्य को। तो जब भी परसेंटेज लाभ और हानि निकालनी होती है तो क्रय मूल्य हमेशा कहां रहता है? बट्टे में रहता है, क्योंकि लाभ और हानि क्रय मूल्य को देख के डिसाइड होती है। क्रय मूल्य पता होता है तभी हम ये बता पाते हैं, इसलिए लाभ और हानि गणना हमेशा किस पर होती है? क्रय मूल्य पर होती है। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छी तरीके से सारी चीजें समझ में आ रही है। उसके बाद में देखो, हम बात करते हैं कि हम क्रय विक्रय मूल्य कैसे निकालें, विक्रय मूल्य कैसे निकालें, ठीक है। हम बात करते हैं कि हम क्रय मूल्य कैसे निकालें, क्रय मूल्य कैसे निकालें। एक बात बताओ कि जब आप क्रय मूल्य निकालते हो, विक्रय मूल्य निकालते हो, तो आप हमेशा विक्रय मूल्य होता है बाद की प्राइस, सेकंड प्राइस, क्रय मूल्य होता है पहले की प्राइस, ठीक है। आप जब बाद की तरफ जाते हो, कभी भी पहले से बाद की तरफ जाते हो, तो हमेशा ध्यान में रखना कमी या वृद्धि कहां रहती है, ऊपर रहती है हमेशा। जैसे मान लो आपने 100 था, 100 से आपने 110 हो गया, आपका कितना था, 100 था, 100 से मान लो कितना हो गया, 90 हो गया, ठीक है। ये 100 से 110 हुआ, 110 हुआ क्यों? तो आपने देखा एक तो होता है प्रभाव, एक होता है जस्ट चीज के बाद में परिणाम प्राप्त होना। तो ये 100 था, ये कुछ प्रभाव होके 110 परिणाम प्राप्त हुआ है, तो ये परिणाम कैसे आएगा? तो आप कहोगे पहले अगर 100 था, ठीक है, अगर मैं इस 100 को 100 बटे 100 ही कर दूं, ठीक है, 100% कर दूं अगर इसको, तो 100% का मतलब ये जैसा था वैसा का वैसा ही आ जाएगा। भाई आज मैं हूं और मैं आपको सर आप तो 100% हो, इसका मतलब मैं पूरा हूं, ठीक है। अगर मान लो कल को मैं दुगना हो जाऊं और मोटा हो जाऊं ज्यादा, आपको सर आप तो 200% हो, it means मैं डबल हो गया, है ना। तो अगर 100% है तो 100 बटा 100 ये कट जाएंगे, वापिस क्या आ जाएगा, 100 का 100 ही आना चाहिए। लेकिन ये 100 नहीं है, ये कितना 110 है। एक चीज बताओ कि जब मैं ये 100 बटा 100 लिखूं तो कितना आएगा, 100 ही आएगा। मुझे 110 आगे लाना है तो मैं क्या करना पड़ेगा, नीचे बढ़ाना पड़ेगा या ऊपर बढ़ाना पड़ेगा? ऊपर बढ़ाना पड़ेगा। कितना करना पड़ेगा, 10% बढ़ रहा है। कितना बढ़ रहा है, 10%। ऊपर कितना करना पड़ेगा, 110। ऊपर कितना करना पड़ेगा, 110। अगर ये 100 है तो 100 को मैं अगर 100 बटे 100 लिख दूं तो 100 ही आना चाहिए, लेकिन 100 नहीं है, 90 है। ये 90 यहां पर कैसे आएगा, क्योंकि ये तो कट जाएगा, कटने के बाद में 100 ही आना चाहिए। तो यहां पर ये 90 कैसे आएगा कि जब 100 को मैं कितना लिख दूं, 90 लिख दूं, ऊपर कमी। कहने का मतलब है कि अगर पहले से बाद की तरफ जा रहे हैं, मतलब ये वाली चीज हमें निकालनी है, बाद वाली चीज हमें निकालनी है, तो हमेशा कमी या वृद्धि कहां होगी, ऊपर होगी। अगर वृद्धि हो रही है तो ऊपर होगी, कमी हो रही है तो ऊपर होगी। हमेशा बाद की चीज कोई भी निकालनी है, बाद का कोई भी मूल्य निकालना है, कोई भी ऐसा फॉर्मूला है जिसमें बाद की चीज निकालनी होती है तो हमेशा कमी वृद्धि कहां होती है, ऊपर होती है। तो आपने देखा इस फॉर्मूले को मैं कैसे बना सकता हूं, सौ इंटू ये सौ प्लस दस बटे सौ कर सकता हूं। इसको क्या लिख सकता हूं, सौ इंटू सौ माइनस दस बटे सौ, ऐसा लिख सकता हूं। आप एक चीज बताइए, सौ क्या था, ये पहले की प्राइस थी, ये क्या था, पहले की प्राइस, ये क्या है, बाद की, ये क्या है, बाद की। ये बाद की कैसे आएगी, जब ये फॉर्मूला लगेगा। तो ये पहले की प्राइस क्या है, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य क्या होता है, सौ माइनस, माइनस में हानि होती है तो 100 माइनस हानि बटे 100। ये क्या है? क्रय मूल्य इंटू ये क्या है? 100 प्लस लाभ बटे 100। तो हम इस तरीके से इसका फॉर्मूला बना सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। तो हम बाद की चीज कोई भी निकालते हैं तो कमी या वृद्धि हमेशा क्या होती है? ऊपर होती है। सिंपल सा फॉर्मूला है। तो विक्रय मूल्य निकालेंगे, कब निकाल पाएंगे विक्रय मूल्य? जब हमारे पास में क्रय मूल्य पता होगा। तो मैं इस क्या लिख सकता हूं? क्रय मूल्य इंटू क्या होगा? 100 प्लस लाभ, अगर हानि हानि है तो क्या कर देंगे? माइनस, और बट्टे में हम क्या कर देंगे? 100। ठीक है, हमें अगर विक्रय मूल्य निकालना है तो हम क्या करेंगे? क्रय मूल्य इंटू 100 प्लस लाभ या माइनस हानि बटे में 100। ठीक है, उसके बाद में अगर क्रय मूल्य निकालना है, क्रय मूल्य होती है पहले की प्राइस, आप यहां से भी निकाल सकते हो। अगर ये निकालना है तो ये पोर्शन पूरा ऐसे आ जाएगा, तो इस साइड वाली चीज इस साइड आएगी तो ऊपर वाला नीचे और नीचे वाला ऊपर। तो क्रय मूल्य निकालोगे तो हमेशा विक्रय मूल्य इंटू सौ बटे सौ प्लस माइनस लाभ और क्या होगी? हानि। अगर लाभ हो तो प्लस लेना है और माइनस हो तो हानि लेना है। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला आप बना सकते हो। एक चीज हमेशा ध्यान में रखना, अगर बाद की चीज, ये बाद की चीज है, सेकंड प्राइस है, ये कौन सी प्राइस है? पहली प्राइस है। ये बाद का मूल्य, विक्रय मूल्य बाद में पहले चीज खरीदी जाती है तो इसका मतलब पहले क्रय मूल्य आता है। ये चीज बाद की है तो दूसरा जो सेकंड मूल्य होता है वो विक्रय मूल्य होता है। ठीक है, बाद की चीज निकालनी होती है तो हमेशा वृद्धि या कमी कहां होती है? ऊपर होती है। और अगर पहले की चीज निकालनी होती है तो कमी वृद्धि कहां होती है? नीचे होती है। चाहो तो इस चीज को आप अच्छी तरीके से याद कर सकते हो, साथ साथ में नोट करते रहो इनको। समझ में आ रही है बात? ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। आपसे कहा गया है कि अस्सी रुपए की किसी वस्तु को सौ रुपए बे, में बेचने पर लाभ प्रतिशत होगा। ये तो साफ ही दिख रहा है क्या होगा। अस्सी रुपए की चीज थी, आप उसको सौ रुपए में बेच रहे हो। ठीक है, अस्सी रुपए की चीज थी मतलब ये मेरा क्रय मूल्य था, बेच कितने में रहे हो? सौ में, तो ये मेरा विक्रय मूल्य था। ठीक है, कितने का फायदा हुआ? बीस का। ये किस किसको देख के पता चला? ये अस्सी को देखने पता चला कि भाई अस्सी की चीज थी वो सौ में जा रही है, इसका मतलब मुझे बीस ज्यादा मिल रहा है, तो इसका मतलब मुझे लाभ मिल रहा है, लाभ हो रहा है। ठीक है, या ऐसे आप कर सकते हो, मुझे क्या हो रहा है? लाभ हो रहा है। ठीक है, तो पहले ऊपर लाभ आएगा, प्रतिशत लाभ निकालना तो ऊपर क्या आएगा? लाभ। लाभ किस पर होता है? क्रय मूल्य पर, और इंटू क्या होता है? सौ। ठीक है, तो लाभ यहां पर कितना है? बीस। ये बीस किसको देख के पता चला? अस्सी को। तो अस्सी कहां आएगा? बट्टे में। क्रय मूल्य कितना है? अस्सी, इंटू कितना है? सौ। बीस और अस्सी को काटूं तो बीस से एक बार, ये चार बार, तो सौ बटे चार कितना आ जाएगा? पच्चीस परसेंट। तो जो लाभ है वो कितना हो रहा है? पच्चीस परसेंट। ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही उत्तर है। फिर देखो, बलदेव ने एक स्कूटर बीस हजार रुपए में खरीदा और उसी स्कूटर को बलदेव ने सत्रह हजार रुपए में बेच दिया। अब हानि प्रतिशत क्या होगा ये चीज आपको बतानी है, ठीक है। हानि प्रतिशत है वो क्या होगा, तो बलदेव ने एक स्कूटर बीस हजार रुपए में खरीदा और बलदेव ने सत्रह हजार रुपए में वो स्कूटर बेच दिया। अब हानि परसेंटेज पूछा है तो बलदेव को नुकसान हो रहा है, तीन हजार रुपए कम मिलेंगे भाई बलदेव को, तो परसेंटेज लॉस हो रहा है, हानि हो रही है। तो हानि कितने की हो रही है, तो आपको सर तीन हजार की। तीन हजार की किस पर, क्योंकि ये आपका क्रय मूल्य खरीदा बलदेव ने इतने में, तो क्रय मूल्य कितना है बीस हजार, इंटू हम क्या कर देंगे, परसेंट निकालने इंटू क्या कर देंगे सौ कर देंगे, तो तीन जीरो से तीन जीरो गए, एक जीरो से ये जीरो गया, तो ऊपर कितना आ गया तीस बटे दो। यानी बलदेव को नुकसान कितने परसेंट का हुआ है, तीस परसेंट की बलदेव को हानि हो गई है। तो इस तरीके से हम लाभ और हानि को डिसाइड करते हैं और हमेशा फाइंड आउट करते हैं कि कैसे लाभ निकालेंगे, कैसे हानि निकालेंगे। अब देखिए, एक आदमी ने एक कार खरीदी और उसे तीन लाख रुपए में बेच दिया। यदि बीस परसेंट की हानि हुई, आप उसने क्या किया, एक आदमी था उसने कोई कार खरीदी और उस कार को तीन लाख रुपए में बेच दिया। यदि उसे बीस परसेंट की हानि हुई तो उसने कार खरीदने के लिए कितना व्यय किया, कितना खर्च किया, कितना एक्सपेंस किया, वो चीज आपको बतानी है। तो कहने का मतलब है कि कितना खरीदने के लिए तो क्या निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है। तो क्रय मूल्य पहले की प्राइस जब भी निकालेंगे तो आपको पता है विक्रय मूल्य हमें चाहिए होगा, ठीक है, इंटू पहले की चीज हम निकालते हैं तो कमी या वृद्धि हमेशा नीचे होती है, तो यहां हानि हो रही है तो मैं क्या लिखूंगा इसको सौ बटे सौ माइनस हानि, क्या लिखूंगा सौ बटे सौ माइनस हानि। तो यहां पर देखिए विक्रय मूल्य कितना है तीन लाख, ठीक है, इंटू सौ बटे ये कितना आ जाएगा आपका सौ माइनस बीस, हानि कितने की हो रही है बीस परसेंट की, सौ माइनस बीस। तो यहां देखिए ये कितना हो गया तीन लाख इंटू सौ बटे अस्सी, काट पीट लें तो ये पांच और ये कितना आ जाएगा चार। फिर चार का इसके अंदर अगर भाग दें, ठीक है, तीन लाख में हमारे पास में ऊपर कितना है तीन लाख और इंटू पांच बटे में कितना आपके पास में चार। अब मैं क्या करता हूं चार का इसके अंदर भाग देता हूं तो ये कितना आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस, फिर दो पांच और फिर क्या आ जाएगा आपका तीन ज़ीरो इंटू क्या आ जाएगा पांच। अब मैं क्या करता हूं, इसको मल्टीप्लाई कर देता हूं, ठीक है, पांच को इसके साथ मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो यह हमारा कितना आ जाएगा पांच, ठीक है, और फिर कितना आ जाएगा पैंतीस दो सैंतीस, यानी तीन लाख पिचहत्तर हजार रुपए में उसको खरीदी, यानी डी ऑप्शन हमारा सही उत्तर हो जाएगा। यानी उस कार को कितने में खरीदा था, तीन लाख पिचहत्तर हजार रुपए में खरीदा था, ठीक है। देखिए इसको करने के और भी तरीके हमारे हो सकते हैं, जैसे 20% की हानि हुई है ना, 20% की उसको हानि हुई। आप एक चीज बताओ, जब 20% की हानि हुई, 20% की हानि हो रही है, सेकंड मेथड की मैं बात करूं, 20% की हानि हो रही है, तो जब हानि 20% की हो रही है, आप हमेशा मान के चलना कि क्रय मूल्य हमेशा और हमेशा कितना रहता है, 100%। तो विक्रय मूल्य कितना रहेगा, विक्रय मूल्य 20% की हानि, तो विक्रय मूल्य कितना रहेगा, 80%। विक्रय मूल्य कितना रहेगा, 80%। क्यों? क्योंकि क्रय मूल्य मान लो मेरे पास में 100 था, ठीक है, 20%, आप एक चीज मानिए कि जब 20% की हानि हो रही है, 20% की मुझे क्या हो रही है, हानि हो रही है, ठीक है, तो जब 20% की हानि है तो 20% का मतलब कितना है, 100 में से 20, 20% का मतलब कितना है, 20/100 होता है ना, मतलब टोटल 100। देखो हानि किस पर होती है, क्रय मूल्य पर, तो क्रय मूल्य 100 तो हानि कितनी है 20, तो क्रय मूल्य हमेशा जब बात परसेंट में तो मैं क्रय मूल्य को 100 मान सकता हूं, ठीक है। तो क्रय मूल्य मेरा 100, तो हानि मुझे कितने की हो रही है, हानि कितने की हो रही है मुझे, हानि हो रही है 20 की, ठीक है। तो विक्रय मूल्य कितना बचा है, जब 100 रुपए की चीज में 20 रुपए नुकसान खा के मैं बेच रहा हूं तो 80 रुपए मिल रहे हैं। इसका मतलब वो कार कितने रुपए में बेची गई है, 80 रुपए में, लेकिन रियल में 80 में थोड़ी बेची है, उस कार को बेचा गया है 80 में नहीं, उसको कितने में बेचा गया है, 3 लाख में, ठीक है। ये हमारा मेथड होता है, ये हम मान के चल रहे हैं हमारे अकॉर्डिंग, और ये क्वेश्चन में दिया हुआ है तो हमने हमारा और क्वेश्चन का तुलना कर दी, तो इस तरीके से हम इनको निकाल सकते हैं। जब बात परसेंट में हो तो क्रय मूल्य हमेशा कितना मान लेना होता है, 100 मान लेना होता है। तो जब 20% की हानि है, 20% यानी हर 100 पर 20 की हानि है, तो 20 का हानि तो चीज जा कितने में रही है, 80 में। तो 100 की चीज थी, 20 का नुकसान 80 में बिकी, तो 80 का मान 3 लाख है, एक का मान कितना आ जाएगा, 3 लाख बट्टे में 80। ये यहां पर मैंने इसको काट दिया। आप चाहो तो इसको और भी कैंसिल आउट कर सकते हो, 8 से इसको कर सकते हो, तो ये कितना आ जाएगा, 8 से जब मैंने किया तो ये कितना हो गया, 3 24, 6 और 0, तो ये कितना हो जाएगा, सात छप्पन और फिर कितना आ जाएगा पांच और जीरो। तो यहां पर कितना आ गया आपका, एक का मान कितना आ गया आपके पास में सैंतीस सौ पचास। अब ये कह रहा है क्रय मूल्य बता कितने में खरीदी, तो क्रय मूल्य का मान कितना है यहाँ सौ। तो जब एक का मान सैंतीस सौ पचास तो सौ का मान कितना है सैंतीस सौ पचास इंटू सौ, तो यहां पर कितना आ जाएगा सैंतीस पचास डबल जीरो। ठीक है, तीन लाख पिचहत्तर हजार रुपए में इसको खरीदा गया था। तो आप इस तरीके से भी इसको कर सकते हो। ठीक है, फिर देखिए आगे चलते हैं। आप चाहो तो दूसरा तरीका और है इसका करने का, तीसरे तरीके के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। कैसे, बीस परसेंट हानि, इसका मतलब होता है बीस बटे सौ, बीस बटे सौ का मतलब एक बटे पांच, मतलब हानि कितने की है पांच की। तो पांच नीचे क्या हानि होती किस पर है, क्रय मूल्य पर, नीचे क्या ये क्रय मूल्य, पांच क्रय मूल्य। तो फिर विक्रय मूल्य कितना आएगा, तो विक्रय मूल्य कैसे पता चलता है, तो विक्रय मूल्य कैसे हम निकालेंगे, तो विक्रय मूल्य ये होता है जब हानि होती है उस केस में, जब हानि होती है उस केस में विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूं। जब हानि के केस में विक्रय मूल्य फाइंड आउट करेंगे तो विक्रय मूल्य क्रय मूल्य माइनस हानि होता है। ठीक है, और विक्रय मूल्य लाभ के केस में निकालेंगे तो हमेशा क्या होता है, क्रय मूल्य प्लस का लाभ होता है, क्रय मूल्य प्लस का लाभ होता है। इस चीज को भी ध्यान में रख लेना। विक्रय मूल्य जब हानि होती है तो क्रय मूल्य से छोटा होता है, कितना छोटा होता है, जितनी हानि होती है। विक्रय मूल्य लाभ के केस में क्रय मूल्य से बड़ा होता है, कितना बड़ा होता है, जितना लाभ होता है। ठीक है, तो यहां से अगर मैं निकालूं विक्रय मूल्य निकालूं तो क्रय मूल्य कितना है पांच, हानि कितनी है एक, तो विक्रय मूल्य कितना है चार। तो मैं कह सकता हूं कि चार बराबर अगर मेरा तीन लाख है, एक बराबर कितना है तीन लाख बटे में चार। मुझे मान किसका निकालना है, क्रय मूल्य का, तो पांच का मान कितना है, तो आप कह सकते हो तीन लाख और बटे में चार इंटू पांच। आप सोल्व कर लेना अब इसको। तो इस तरीके से अब आप इसको निकाल सकते हो। देखो करने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे मेथड है जो जी में आप उससे कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक विक्रेता एक रेडियो दो सौ पच्चीस रुपए में खरीदता है, उस पर उसके पंद्रह रुपए अतिरिक्त खर्च हो जाते हैं। मतलब एक आदमी एक रेडियो दो सौ पच्चीस रुपए में खरीदता है और उस पर उसके पंद्रह रुपए अतिरिक्त खर्च हो जाते हैं, एक्स्ट्रा खर्च कर देता है, उसकी रिपेयरिंग करवाता है, बटन लगवाता है, कुछ और करता है, तो पंद्रह रुपए खर्च कर देता है। ठीक है, फिर वह उसे तीन सौ रुपए में बेच देता है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा, उसका जो लाभ प्रतिशत है वो क्या होगा, ये चीज आपको बतानी है। ठीक है, कैसे करोगे बताओ। देखिए एक चीज ध्यान में रखना, कि कभी भी चाहे आप मकान खरीदो, चाहे रेडियो खरीदो, चाहे बाइक खरीदो, कुछ भी अगर आप खरीद रहे हो, आप क्या करते हो कि जो चीज भी आप खरीद रहे हो, मकान, रेडियो, बाइक, जो भी, अगर आप उस पर रिपेयरिंग कराते हो, मान लीजिए आपने कोई मकान खरीदा और उस पर आपने कलर करवाया, है ना, आपने मकान खरीद के उस पर आपने कलर करवा लिया, आपने क्या किया कि ऐसा करते हैं खिड़की दूसरी लगवा लेते हैं, गेट दूसरा लगवा लेते हैं, है ना, कुछ इसके अंदर फर्नीचर वगैरह भी कुछ करवा लेते हैं, वॉल पे पेंटिंग भी करवा लेते हैं, है ना। तो ऐसे करके आपने बहुत सारा खर्चा कर दिया। अब आप मकान को बेचना चाहते हो, मकान आपने 20 लाख का खरीदा, ठीक है, और उस पर खर्चा आपने 10 लाख लगा दिया। मकान को आप 20 लाख का खरीद के 25 लाख में बेच रहे हो, तो आप 5 लाख का नुकसान तो आप लोगे नहीं। आप क्या करोगे, उस पर खर्चा लगाए उसको भी कवर अप करने की कोशिश करोगे। यानी हमेशा ध्यान में रखना, कभी कोई कोई व्हीकल खरीदते हो, मकान खरीदते हो या कुछ और चीज आप खरीद रहे हो, उस पर रिपेयरिंग कर रहे हो, उस पर मरम्मत कर रहे हो, तो सारी चीजें आप हमेशा उसमें जो खरीदी की प्राइस उसमें जोड़ोगे और वही आपका ओवरऑल क्रय मूल्य कहलाएगा। तो इसका क्रय मूल्य क्या होगा कि 225 में खरीदी प्लस एक्स्ट्रा खर्च किया ना, वो भी इसका क्रय मूल्य है। इसका मतलब चीज कितने की है, 240 की है, ठीक है। अब उसको बेच कितने में रहा है, 300 में। फायदा कितने का है, 60 का, ठीक है। अब आप क्या करोगे, परसेंटेज प्रॉफिट ही हो रहा है, लाभ हो रहा है आपको कितना, 60 का, कितने पर, 240 पर, इंटू क्या कर दोगे 100, कितना आ जाएगा 4, यानी 25% का आपको क्या आ गया, लाभ हो गया। कितने प्रतिशत का लाभ हुआ भाई आपको, 25% का। तो ये चीज ध्यान में रखना, आपने मकान खरीदा, बाइक खरीदी, कार खरीदी, उस पर एक्स्ट्रा मरम्मत की, खर्चा किया, तो वो सारा क्रय मूल्य के अंदर काउंट होगा, ठीक है। देखिए बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात पांच अनुपात चार है, तो हानि प्रतिशत का क्या होगा। देखिए प्रतिशत हो चाहे कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पर किसका अनुपात दिया है, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का। क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य की यहां पर बात हो रही है। क्रय मूल्य कितना है आप भाई आपका 5, विक्रय मूल्य कितना है भाई आपका 4। मतलब मैंने 5 में खरीदी चीज और 4 में बिक रही है, एक का नुकसान हो रहा है, है ना। एक का नुकसान पर, जो परसेंट हानि है वो किस पर हो रही है, एक का नुकसान किस पर हो रहा है, 5 पर। खरीदी मूल्य कितना है 5, तो 5 पर, और इंटू क्या कर देंगे आप 100, तो मुझे नुकसान कितने परसेंट का हो गया, 20% का। ए ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा। अदरवाइज आप फॉर्मूला लगा सकते हो, हानि बटे क्रय मूल्य इंटू 100। अगर आपको अनुपात भी दिया ना तो वो अनुपात ही आपका क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य होता है, आपको इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है।
फिर देखिए, लाभ और विक्रय मूल्य का अनुपात दो अनुपात पांच हो तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। अनुपात किसका दिया है? लाभ और विक्रय मूल्य का कितना है? दो अनुपात पांच। आपसे पूछा गया तो बताओ लाभ प्रतिशत क्या होगा, लाभ परसेंट है वो क्या होगा, वो कैसे आप फाइंड आउट करोगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ क्या होगा, बताइए भाई। लाभ और विक्रय मूल्य आपको दिया हुआ है, आप इसको कैसे फाइंड आउट करोगे, जल्दी बताओ। देखिए लाभ प्रतिशत निकालना है, लाभ दिया तो लाभ प्रतिशत निकलेगा। एक चीज और बताता हूं आपको कि जब भी ये विक्रय मूल्य वगैरह फाइंड आउट करते हैं ना, जैसे लाभ प्रतिशत लाभ आपको पूछा है, तो ये हमेशा किस पर निकाले जाते हैं? क्रय मूल्य पे। जब तक क्रय मूल्य नहीं पता तब तक हम फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। कसम खा लो, अच्छी तरीके से चीज की गांठ बांध लो, याद रख लो कि जब तक लाभ प्रतिशत हानि प्रतिशत निकालना है तो क्रय मूल्य होगा तभी निकाल पाएंगे, अदरवाइज नहीं निकाल पाएंगे। तो सोचो लाभ हो रहा है, विक्रय मूल्य दिया है, तो लाभ होगा तो विक्रय मूल्य के अंदर लाभ होगा तभी तो पता चलेगा ना भाई लाभ हो रहा है। विक्रय मूल्य, लाभ के केस में विक्रय मूल्य क्या होता है? बड़ी संख्या होती है। तो उस केस में क्रय मूल्य हम कैसे निकालेंगे? तो क्रय मूल्य हमेशा लाभ होता है ना, तब विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य छोटा होता है। कितना छोटा होता है? जितना लाभ होता है, माइनस क्या कर देंगे? लाभ। ठीक है, विक्रय मूल्य पांच है, लाभ कितना आपका दो, तो क्रय मूल्य कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। ठीक है, ध्यान में रखें भाई, मैंने कहा था लाभ के केस में विक्रय मूल्य बड़ा होता है, किससे? क्रय मूल्य से। तो क्रय मूल्य छोटा होता है किससे? विक्रय मूल्य से। कितना छोटा होता है? जितना लाभ होता है। ठीक है, लाभ के केस में देखो आपने सौ में, आप ऐसे ध्यान में रख सकते हो, सौ में खरीदी एक सौ बीस में बेची, सौ में खरीदी डेढ़ सौ में बेची, तो बेची मतलब विक्रय मूल्य बड़ा है, तो विक्रय मूल्य में से अगर मैं क्रय मूल्य घटाऊं तो लाभ आ जाएगा, और विक्रय मूल्य से लाभ घटाऊं तो क्रय मूल्य आ जाएगा। तो आप इस तरीके से ध्यान में रख सकते हो। तो तीन, अब मैं प्रतिशत लाभ निकाल सकता हूं। कैसे? लाभ पर, लाभ कितना है आपका दो, किस पर? क्रय मूल्य पर। क्रय मूल्य कितना है? तीन, इंटू कितना आपका सौ। ठीक है, तो यहां पर आपका जो आंसर है वो कितना आ जाएगा? यहां पर आपका आ जाएगा छियासठ पॉइंट छह छह परसेंट, छियासठ पॉइंट छह छह परसेंट या छियासठ पॉइंट छह सात परसेंट, या आप क्या लिख सकते हो छियासठ सही दो बटे तीन परसेंट भी आप इसको लिख सकते हो। जैसा कि किसी ऑप्शन में दिया नहीं गया है तो आप किसी एक ऑप्शन को बना सकते हो ऐसा।
आप इसको लिख सकते हो छियासठ सही पॉइंट छह सात परसेंट या ऐसा कुछ आप इसको कर सकते हो। तो बी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको सोल्व कर सकते हो। ठीक है, समझ रहे हो बात को। लाभ और हानि निकालना है तो हमेशा किस पर निकाले जाते हैं, क्रय मूल्य पर, और क्रय मूल्य कैसे निकालते हैं, इस तरीके से। आप हमेशा इस तरीके से सोचना है कि जैसे सौ है, सौ को डेढ़ सौ में बेच दिया तो एक क्रय मूल्य एक विक्रय मूल्य, सौ को मैंने अस्सी में बेच दिया तो क्रय मूल्य विक्रय मूल्य, है ना। तो इस तरीके से आप इनको डिसाइड कर सकते हो, रटने वाली चीज नहीं है, आप ध्यान में रखना आप अच्छी तरीके से। जल्दी से बताओ, क्रय मूल्य और हानि का अनुपात आपको कुछ दे रखा है, तो बताइए हानि प्रतिशत क्या होगा। कुछ नहीं करना है, सब कुछ दिया है, क्रय मूल्य और हानि आपको पता है, जो करना है वो दे रखा है। तो परसेंट हानि अगर आपको निकालनी है तो हानि तो तीन दे ही रखी है, क्रय मूल्य भी दे रखा है, कितना है पांच इंटू क्या करना है सौ, तो ये तो आ गया, कितना आ जाएगा तीन बटे पांच इंटू सौ, ये बीस, बीस इंटू तीन कितना है साठ, तो हानि कितनी हो रही है साठ परसेंट हो रही है। बी ऑप्शन आपका सही उत्तर है। तो इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हो। ठीक है, अब देखिए आपको दिए यदि किसी वस्तु की विक्रय मूल्य उसकी लागत मूल्य का एक सही एक बटा तीन है, यानी ए है वो किसका, बी का, एक्स बटे वाई है, ऐसा कुछ आपको दिया। ठीक है, तो जो हमेशा ध्यान में रखें इस टाइप का जो होता है, मतलब बी का जिससे तुलना होती है वो हमेशा नीचे रहता है, वो नीचे वाला उसका मान होता है, या नजदीक वाला होता है ना उसका मान नीचे वाला होता है, दूर वाले का मान ऊपर वाला होता है। इस कंसेप्ट को आप ध्यान में रख सकते हो इस टाइप के क्वेश्चन में। विक्रय मूल्य उसकी लागत मूल्य का एक से एक बटा तीन है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को इस तरीके से हम बना सकते हैं। तो मैं यहां पर यह लिख सकता हूं कि विक्रय मूल्य उसकी लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य का एक से एक बटा तीन, तो तीन इंटू एक तीन, तीन और एक कितना चार, चार बटे तीन है। इसका मतलब ये हुआ कि विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य को मैं नीचे ले आऊं तो क्रय मूल्य बराबर चार बटे तीन। तो यहां पर इसका मतलब आप देख सकते हैं क्रय मूल्य का मान तीन है, विक्रय मूल्य चार है, तीन में खरीदी चार में बेचती, फायदा कितने का हो रहा है, एक का फायदा हो रहा है। ठीक है, तो परसेंटेज लाभ हम निकालेंगे एक किस पर, क्रय मूल्य पर, बटे तीन इंटू क्या कर देंगे सौ, कितना आ जाएगा तैतीस से एक बटे तीन परसेंट का लाभ हो रहा है। जो लाभ है वो कितना होगा तैतीस से एक बटे तीन परसेंट का। तो यहां पर जो मेन कंसेप्ट था, जो सीखने वाली बात थी, वो ये वाली थी, जो काफी अच्छी बात है कि अगर इस टाइप का कुछ भी मैथ में देखो ऐसा अक्सर बनेगा, तो अगर ऐसा फॉर्मेट कहीं बन रहा है ए बी का एक्स बटे वाई है, तो आप, आप इस टाइप के क्वेश्चंस को ऐसे सोल्व कर सकते हैं।
देखिए, किसी वस्तु को बेचने पर होने वाला हानि विक्रय मूल्य का एक बटा चार है, तो हानि प्रतिशत बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी वस्तु को बेचने पर होने वाला हानि विक्रय मूल्य का एक बटा चार है, तो आपको क्या करना है, जो हानि प्रतिशत है वो बताना है क्या होगा, कैसे हम इसको फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था हानि, ठीक है, कैसे, दूर वाला का मान ऊपर वाला, नीचे पास वाले का मान नीचे वाला। तो मैं डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकता हूं कि हानि और विक्रय मूल्य, हानि कितनी है एक, विक्रय मूल्य कितना है चार, ये निकाल लिया मैंने। अब हानि प्रतिशत निकालना है, हानि तो मेरे पास में है, ये रहा हानि, तो हानि के लिए हानि एक है, लेकिन बट्टे में क्रय मूल्य कहां से लेके आऊं, तो हानि के केस में विक्रय मूल्य हमेशा छोटा होता है। मतलब जो हानि भी हो रही है और विक्रय मूल्य बेचने वाला मूल्य मुझे कम ही तो मिलेगा, समझ रहे हो ना बात। जब हानि कैसे होगी, जब मैं किसी को बेच रहा हूं वो रेट मुझे कम मिले, कितनी कम मिले, जितनी हानि हो रही है। इसका मतलब मेरा क्रय मूल्य क्या होना चाहिए था हानि के केस में, तो क्रय मूल्य हानि के केस में क्या होता है, विक्रय मूल्य प्लस हानि होता है। कितना होता है, विक्रय मूल्य प्लस हानि होता है। ठीक है, तो आप यहां पर देख सकते हैं विक्रय मूल्य कितना है चार, हानि कितनी है एक, कितना आ जाएगा पांच, तो बटे में पांच इंटू क्या कर देंगे सौ। तो यहां पर पता चला कि हानि जो मुझे हो रही है वो कितनी हो रही है, बीस परसेंट हानि मुझे हो रही है। यहाँ पर कितनी हानि हो रही है, बीस परसेंट हानि हो रही है। तो इन चीजों को समझना है, ये चीज मैं आपको क्लियर कर चुका हूं कि दूर वाले का मान ऊपर वाला, नजदीक वाले का मान नीचे वाला, अगर इस टाइप की तुलना कहीं भी करनी है तो ठीक है। तो आप इसके अकॉर्डिंग इनको फाइंड आउट कर सकते हैं, इनकी डायरेक्ट वैल्यू आप यहां पर रख सकते हैं। देखो ये लास्ट क्वेश्चन में मैंने आपको सोल्व करके बताया था, वैसे आप कर सकते हैं। ठीक है, अब इसको और इन शॉर्ट एग्जाम में हम कैसे करेंगे, तो डायरेक्ट मैंने इसे लिखना बता दिया। अब हानि और विक्रय मूल्य तो पता है प्रतिशत हानि तो क्रय मूल्य पर निकलती है, अब क्रय मूल्य कैसे निकाले, तो हानि के केस में क्रय मूल्य हमेशा बड़ा होता है, खरीदी की रेट बड़ी होती है, बिकने वाली चीज छोटी होती है। कितनी छोटी होती है, जितनी हानि होती है। तो इसका मतलब क्रय मूल्य विक्रय मूल्य से बड़ा था, कितना बड़ा था, जितनी हानि होती है। तो विक्रय मूल्य और हानि को जोड़ दूं तो क्या बन जाएगा, क्रय मूल्य बन जाएगा। ये छोटी छोटी बातें आप एग्जाम्पल लेके इनको आप समझ सकते हो। ठीक है, फिर देखिए आपको दिया है किसी पुस्तक की लागत कीमत पंद्रह सौ रुपए, इसका मतलब ये क्या है, इसका क्रय मूल्य, और बीस परसेंट लाभ के लिए उसे किस मूल्य पर बेचा जाए, यानी आपसे क्या पूछा गया, विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य के लिए मैंने आपको बताया था क्रय मूल्य इंटू सौ प्लस लाभ और बटे में क्या करना है सौ। ठीक है, तो क्रय मूल्य कितना है पंद्रह सौ इंटू एक सौ बीस और बटे में क्या कर देंगे सौ बीस, सौ प्लस बीस एक सौ बीस बटे में सौ, जीरो से जीरो हमने उड़ा दिया। पंद्रह इंटू बारह, पंद्रह इंटू बारह एक सौ अस्सी, इंटू जीरो, एक सौ अस्सी इंटू दस कितना आ जाएगा, अट्ठारह सौ रुपये आपका आंसर आ जाएगा। तो नॉर्मल आप फॉर्मूला यूज करके भी कर सकते हो। अगर मान लो इसका दूसरा तरीका मैं आपको बताऊं, आपको पता है बीस परसेंट लाभ हुआ है, बात परसेंट में हो तो क्रय मूल्य को हम कितना मान लेते हैं, सौ मान लेते हैं। लाभ कितना है आपका सौ पर बीस और बीस परसेंट है ना, जब क्रय मूल्य सौ तो लाभ बीस, तो विक्रय मूल्य कितना होगा एक सौ बीस। ठीक है, ये हमने निकाल लिया। आपको पता है जब क्रय मूल्य सौ है तो आपको इस साफ साफ दिया गया है कि वस्तु की लागत कीमत पंद्रह सौ है। ठीक है, तो वस्तु की लागत कीमत जब पंद्रह सौ है तो मैं ऐसा कर सकता हूं कि सौ का मान पंद्रह सौ, एक का मान पंद्रह सौ बट्टे सौ कितना आ जाएगा पंद्रह। तो विक्रय मूल्य निकालना है तो एक सौ बीस का मान निकालना पड़ेगा, तो पंद्रह इंटू एक सौ बीस कितना आ जाएगा अट्ठारह सौ। ठीक है, हम इस तरीके से इसको सोल्व कर सकते हैं। काफी इजी क्वेश्चन है, चाहो तो आप इसको रेशियो से भी सोल्व कर सकते हैं, फ्रैक्शन लेके। ठीक है, देखिए जब किसी वस्तु को नौ सौ साठ रुपए में बेचा जाता है, अब की बार इसने क्या दे दिया भाई, अब की बार इसने विक्रय मूल्य दे दिया। ठीक है, तब बीस परसेंट का लाभ होता है। तो इसका मतलब ये बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी मुझे क्या मिलता है, एक सौ बीस परसेंट मिलता है। ये मान किसका है, एक सौ बीस परसेंट का मान है। नौ सौ साठ किसका मान है, एक सौ बीस परसेंट का मान है। यानी नौ सौ साठ रुपए में बेचा जाता है तब बीस परसेंट का लाभ होता है। तो अगर मान लो लाभ दस परसेंट हो तो विक्रय मूल्य कितना होता है, एक सौ दस परसेंट। ठीक है, विक्रय मूल्य हमेशा देखो, क्रय मूल्य हमेशा सौ परसेंट होता है। क्रय मूल्य हमेशा कितना होता है, सौ परसेंट होता है। क्रय मूल्य हमेशा सौ परसेंट। अगर लाभ आपका दस परसेंट है तो लाभ हो रहा है तो विक्रय मूल्य क्या होगा, ज्यादा होगा सौ से, कितना होगा एक सौ दस। अगर पचास परसेंट लाभ हो रहा है तो एक सौ पचास परसेंट विक्रय मूल्य होगा। ठीक है, अगर बीस परसेंट लाभ हो रहा है तो एक सौ बीस होगा विक्रय मूल्य। अगर हानि बीस परसेंट हो रही है तो विक्रय मूल्य सौ से कम हो जाएगा, कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। ठीक है, अगर तीस परसेंट हानि हो रही है तो विक्रय मूल्य आपका सत्तर हो जाएगा। ठीक है, आपने देखा लाभ के केस में हमेशा परसेंट की जब भी बात आती है तो हम इनिशियल वैल्यू को, प्रारंभिक वैल्यू को, क्रय मूल्य को सौ मान लेते हैं। तो इसका मतलब क्रय मूल्य अगर मेरा सौ है तो अगर विक्रय मूल्य निकालना है तो लाभ होता है तो विक्रय मूल्य सौ से ज्यादा होता है, और क्रय मूल्य अगर आप हानि होती है तो उस केस में विक्रय मूल्य सौ से कम होता है। कितना कम होता है, जितना लाभ हानि होती है, और कितना ज्यादा होता है जितना लाभ होता है। हम इस तरीके से इसको फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए बीस परसेंट का लाभ होता है, इसका मतलब विक्रय मूल्य कितना है, एक सौ बीस परसेंट। एक सौ बीस परसेंट का मान वैसे कितना है, नौ सौ साठ रुपए, तो एक परसेंट का मान कितना आ जाएगा, नौ सौ साठ बटे एक सौ बीस। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा भाई, आठ। अब कह रहे हैं उसका क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य हमेशा सौ परसेंट ही होता है, तो सौ परसेंट का मान कितना है, आठ इंटू सौ, कितना आ जाएगा आठ सौ रुपए, कितना आ जाएगा आठ सौ रुपए, यानी ए ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। अदरवाइज क्रय मूल्य का फॉर्मूला आपको पता है कि विक्रय मूल्य इंटू पहले की वैल्यू निकालते हैं तो कमी वृद्धि नीचे करते हैं, तो कितना आ जाएगा सौ बटे लाभ है तो कितना आ जाएगा एक सौ बीस। ठीक है, इसको मैं यहां से काट देता हूं, कितना आ जाएगा आठ, और वापस यहां पर कितना निकल के आ जाएगा आठ सौ। तो हम इस तरीके से भी इसको कर सकते हैं। तो करने के मेथड हमारे पास में बहुत सारे होते हैं, क्योंकि करने वाला बुरा होता है। तो आपको मैंने इतने सारे तरीके बताए, इतने सारे मेथड बताए, इन सभी मेथड से आप आराम से इजीली सोल्व कर सकते हो। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दो मेथड से इसको किया, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अब आने वाले जितने भी अपने वीडियो होंगे तो हर वीडियो में हम क्या करेंगे, लेवल बढ़ाता जाऊंगा मैं, और लास्ट जो वीडियो होगा उसमें एक्सट्रीम लेवल होगा जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस वहां तक आपके पूछे जा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिएगा। Thank you so much, wish you all the best.